आज मैं आप सबके साथ neet exam के लिए मेरा last 30 डेज़ का जो रूटीन है ना वो share करने वाली हूँ। आप सबको पता है एग्जैक्टली एक मंथ रह चुका है neet exam के लिए एंड अभी जो मेरा टाइम टेबल है ना वो मैं आप लोगों के साथ share करूँगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और मुझे पूरा यकीन है इस वीडियो से काफ़ी लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। लेकिन उससे पहले जो है ना मेरा दिन की स्टार्टिंग होती है सुबह सात बजे उठने से एंड उठने के बाद जो है ना मैं कॉफ़ी बना रही हूँ। दो चम्मच मैं कॉफ़ी लेती हूँ because थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होने की ज़्यादा ज़रूरत है कॉफ़ी को, मुझे थोड़ी स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पसंद है। एंड उसी के साथ मैं ब्रेकफास्ट कर रही हूँ और जो स्केड्यूल है मैं वो आपको आगे वीडियो में पूरा एक्सप्लेन करूँगी कि मैं किस तरीके से जो है ना दिन की स्टार्टिंग से लेके रात को एंड तक सोने तक का पूरा रूटीन आज वाली वीडियो में मैं आपके साथ share करने वाली हूँ। तो पूरी वीडियो देखना एंड आपको इसमें से जो भी पॉइंट्स अच्छे लगे आप उनको फॉलो कर सकते हैं या फिर मुझे कुछ ऐड करने की ज़रूरत हो तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। एंड सिंपल सा ब्रेड बटर विद कॉफ़ी का मैंने नाश्ता लिया है। एंड आज ना मैं घर पर अकेली हूँ, मम्मी पापा ना बाहर गए हैं कोई काम से, तो वो एकदम रात को आने वाले हैं और सुबह सुबह चले गए थे, इसीलिए ना ज़्यादा मैंने झंझट नहीं की और सिंपल सा ब्रेड बटर का नाश्ता मैंने बना लिया है। अच्छा रहता है यार थोड़ा सा मतलब लाइट आप खा लो, वैसे तो लाइट नहीं कह सकते इसे बट या थोड़ी मेहनत कम करनी पड़ती है इसमें because अब जो रूटीन है ना एक मंथ का वो बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक होने वाला है एंड ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलेगा मुझे कि मैं कुछ भी अदर एक्टिविटीज़ करूँ। लेकिन हाँ, अगर आपको कुछ जैसे पसंद है, जैसे वॉक करना होगा या एक्सरसाइज होगी, ये डेफिनेटली आपको करने चाहिए, इससे आपके माइंड को बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन मिलती है। मूविंग ऑन, मैं आप लोगों से share कर रही हूँ ये पूरा रूटीन, आप इस रूटीन को फॉलो कर सकते हो। मैं एंड में पूरा आपको ये रूटीन दिखा दूँगी, मैं इसे बना रही हूँ। सो बेसिकली ये रूटीन ना मैंने बहुत ही प्रैक्टिकल वे से बनाया है। इसमें मैंने time to time break add की है या फिर आपको लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट के लिए जो टाइम रहता है वो भी ऐड किया है एंड जो Study है ना वो भी काफ़ी अच्छे से हो सकती है। सो आप देख सकते हो पूरा रूटीन का आप जो है ना स्क्रीनशॉट ले सकते हो एंड आप इसको फॉलो कर सकते हो। लेकिन आप मेरी मानो तो आप सब अपने हिसाब से अलग रूटीन बना सकते हो। हो सकता है आप सुबह जल्दी उठने वाले हों या फिर रात को देर तक उठने वाले हो, जो भी आपका जो स्केड्यूल है ना आप उसके हिसाब से अपना रूटीन बनाओ और उसे ना सामने दीवार पे पेस्ट कर दो। लास्ट वन मंथ के लिए आप ये ट्राई करके देखो और फॉलो करो इसको, एटलीस्ट एट्टी परसेंट आप इसको ट्राई करो कि फॉलो करो। बाकी स्केड्यूल तो सब अपने अपने हिसाब से बनाते हैं एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप इसको लास्ट वन मंथ के लिए ना बस अपने सामने लगा दो। एंड ये जो थोड़ा सा Study सेटअप मैंने किया है ना, थोड़ा मैंने चेंज किया because ना मैं बहुत ज़्यादा उस सेटअप से बोर हो चुकी थी एंड मेरा बिल्कुल भी ना पिछले कुछ दिनों से Study करने का मन नहीं कर रहा था। ऐसे लग रहा था यार बस एक महीना ही तो बचा है, अब क्या ही हो पाएगा। लेकिन फिर मैंने खुद को मोटिवेट किया एंड मेरे पेरेंट्स ने भी मुझे इसमें काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया। उन्होंने बोला कि नहीं, ये वन मंथ बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल है और इस वन मंथ में ना आप पूरा गेम चेंज कर सकते हो। आप लोगों के मुझे कुछ, कुछ मेल्स भी आए एक्चुअली कि क्या एक मंथ में कुछ पॉसिबल है क्या दी, अभी डेढ़ महीना रह गया, एक महीना रह गया, तो उन सबको मैं अलग-अलग जवाब देती ना, इसलिए मैं इसी वीडियो में बोल रही हूँ कि येस एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। एक मंथ में ना पूरा गेम चेंज हो सकता है। अगर कोई टॉपर है और वो लास्ट वन मंथ में ना Study करना ही बंद कर दे या फिर बहुत ही कम Study कर रहा है ना, तो उसके मार्क्स कम हो सकते हैं। और अगर कोई बच्चा पीछे है जिसके मार्क्स कम हो रहे हैं और वो लास्ट वन मंथ में ना पूरी मेहनत लगा देना, तो वो सिक्स हंड्रेड या सिक्स फिफ्टी अबव भी ला सकता है।
एंड अभी मेरे मॉक टेस्ट में ना काफ़ी मतलब सही स्कोर आ रहा है, सिक्स हंड्रेड, सिक्स टेन तक भी आ रहा है, कई बार साढ़े पाँच सौ तक भी आ जाते हैं। बट थोड़ा सा ऐसे अलग अलग चल रहा है बिकॉज कई बार मॉक टेस्ट थोड़ा लेवल का फ़र्क रहता ही है। अभी एग्ज़ाम देखो किस लेवल पे आता है, अगर थोड़ा हार्ड आएगा तो डेफिनेटली कट ऑफ जो है ना वो कम हो जाएगी, ईजी आए तो कट ऑफ हाई हो जाएगी। बट ओवरऑल आपकी प्रिपरेशन जो है ना वो स्ट्रॉन्ग रखनी है आपको। एंड लास्ट वन मंथ में मैं कुछ भी नया नहीं कर रही हूँ। एंड हाँ, एक और अपडेट आपको देनी थी, मेरा जो सिलेबस है ना वो कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि मैंने पहले बोला था कि मैं पूरा ट्राई करूँगी फरवरी एंड तक या मार्च की स्टार्टिंग तक मेरा सिलेबस कंप्लीट हो, बट वो थोड़ा डिले हो गया बिकॉज मैंने थोड़ा सा Study कम किया, तो इस वजह से मेरा जो है ना मार्च के एंड में जाके सिलेबस कंप्लीट हुआ है। एंड अभी जो टाइम के हिसाब से ना, जैसे biology मैंने दिन में स्टार्टिंग में रखा है बिकॉज बायो पढ़ने से मुझे बहुत ज़्यादा motivation मिलता है एंड मैं ईजिली Study कर सकती हूँ बायो को, इसलिए मैंने उसे सबसे स्टार्टिंग में रखा है। आप अपने हिसाब से अपने स्केड्यूल में फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री भी पहले ऐड कर सकते हो। एंड इस पूरे वन मंथ में ना मैं एन सी ई आर टी का रिवीजन के साथ साथ ना मॉक टेस्ट भी देने वाली हूँ और ट्राई करूँ कि मैं डेली मॉक टेस्ट दूँ, नहीं तो दो दिन में एक बार मॉक टेस्ट तो मैं डेफिनेटली देने वाली हूँ। पर मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस यही रहेगी कि मैं मॉक टेस्ट जो है ना वो डेली दूँ। last 30 डेज़ में मैं थर्टी मॉक टेस्ट लगा दूँगी ना यार, तो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस में फ़र्क पड़ेगा। एंड इस बार मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव उम्मीद है कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, टच वुड ऐसा ही हो। आप लोग भी प्लीज़ प्रेयर करना मेरे लिए बिकॉज़ uh, मेरे लिए ये एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिकॉज एज अ ड्रॉपर, आप लोग भी अगर कोई ड्रॉपर है जो मुझे सुन रहा है वो समझ सकता है यार, एक ड्रॉपर के ऊपर ना बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है सोसाइटी का, पेरेंट्स का। एंड टच वुड इस चीज़ में मैं लकी हूँ कि मेरे पेरेंट्स ने मुझे इस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं किया है कि आपको करवाना ही है सिलेक्शन, यानी कि ऑफकोर्स दे वांट कि मेरा सिलेक्शन हो, बट एक होता है ना कि पीयर प्रेशर नहीं है कि आपको मतलब यही करना है। दे आर फ्री कि अगर नहीं होता है it's okay, you can choose your field. But मुझे जो है ना neet से कुछ ज़्यादा ही लगाव है, एम बी बी एस से कुछ ज़्यादा ही लगाव है। तो ये जो है ना मैंने लास्ट टाइम भी मैंने बोला था कि ये मेरा लास्ट चांस होने वाला है एंड मैं पूरी डेडिकेटेड होके ना इसमें मेहनत करने वाली हूँ। इस बार मुझे काफ़ी अच्छे रिजल्ट की उम्मीद है एंड आई होप ऐसा ही हो। एंड मैं यही चाहती हूँ कि जो लोग भी सच्चे दिल से मेहनत कर रहे हैं ना उन सभी का सिलेक्शन हो एंड जो डिज़र्व करते हैं उनका भी डेफिनेटली। बाकी तो यार सभी चीज़ आपके डेस्टिनी पे है, अगर आपकी डेस्टिनी में लिखा है डॉक्टर बनना तो आप बनोगे एंड अगर कुछ और लिखा है तो या क्या कर सकते हैं। एंड इसी के साथ ये वाला जो चैप्टर था ना मेरा कंप्लीट हो चुका है एंड थोड़ा सा मुझे आलस भी आ चुका था, ऑल दो ग्यारह बज चुके थे। एंड उसके बाद मैंने एक घंटे का ब्रेक लिया इलेवन टू ट्वेल्व ओ क्लॉक तक का। उसके बाद मैंने केमिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट किया ऑलमोस्ट बारह बजे के लिए। एक घंटे के लिए जो आप ब्रेक लिया है ना मैंने, उसमें जैसे टीवी देख लो, मैंने तो कुछ नहीं किया, मैंने तो फ़ोन चलाया, सच्ची बता रही हूँ। आप कुछ भी कर सकते हो, अपनी एक्टिविटी फॉलो कर सकते हो या कुछ भी जो भी आपको पसंद हो, बट मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है, मैंने तो फ़ोन चलाया, सच्ची सच्ची बता रही हूँ मैं आपको।
फ़ोन में मैं जैसे सोशल मीडिया पे नहीं हूँ तो मैंने यूट्यूब स्क्रॉल किया, कुछ व्लॉग्स देख लिए, फ़नी वीडियोस देख ली, चैलेंजेस देख लिए, शॉर्ट्स पे स्क्रॉल कर लिया, बस इसी में एक घंटा चला गया। एंड उसके बाद मैंने केमिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट कर लिया। सॉल्यूशन वाला चैप्टर मैं कर रही हूँ। बेसिकली जो सॉलिड स्टेट वाला चैप्टर है ना मैंने कल कर लिया था, यानी कि फिफ्थ ऑफ अप्रैल को मैंने वो कंप्लीट कर लिया था। तो आज जो है ना सॉल्यूशन वाला चैप्टर मैं कर रही हूँ। सेम गोज विद जो मैंने बायो किया था ना, उसमें जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट वाला चैप्टर वो मैं पहले कर चुकी थी, तो मैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन से मैंने वो स्टार्ट किया था। तो अभी मैं पूरा जो एक मंथ में ट्राई करूँगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कर सकूँ, स्पेशली क्लास ट्वेल्थ का, बिकॉज इलेवेंथ को मैंने काफ़ी बार पहले भी रीड किया हुआ है। थोड़ा क्लास ट्वेल्थ का पोर्शन मेरा वीक है, तो मैं पूरा ट्राई करूँगी कि मैं उसे फिर से एक बार है ना वन मंथ में कंप्लीट कर लूँ। प्लस मैं मॉक टेस्ट दे रही हूँ ताकि क्वेश्चन प्रैक्टिस जो है ना वो मेरी बनी रहे। एंड मैं ट्राई कर रही हूँ ज़्यादा से ज़्यादा ऑफलाइन मॉक टेस्ट देने की, बिकॉज एट द एंड हमारा जो एग्ज़ाम है ना वो ऑफलाइन है। सो आपको भी यही ट्राई करना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑफलाइन मॉक टेस्ट दो। एंड यार मेरी ना एक दो लोगों से बात हुई थी, मतलब उसमें ईमेल पे बात हुई थी, आप लोगों के ही काफ़ी मेल्स आते हैं, उसमें कुछ लोगों ने बोला था कि हमें मॉक टेस्ट देते हुए ना डर लगता है कि कितने मार्क्स बनेंगे। तो यार सबसे पहले तो वो आपको फेस करना आना चाहिए, चाहे आपके 200 नंबर बन रहे हैं चाहे 250 नंबर बन रहे हैं ना, आपको वो फेस करना पड़ेगा कि ठीक है आई एक्सेप्ट दिस, और उसको एनालाइज करो कि आपके क्यों नंबर कम बन रहे हैं। यानी कि अगर आपके 200 250 नंबर है, इसका मतलब आपके बायो में भी अच्छे नंबर नहीं है। तो एटलीस्ट सबसे पहले आप अपना बायो का जो पोर्शन है ना वो स्ट्रॉन्ग करो, देन आप केमिस्ट्री पे जाओ। एंड फिजिक्स के लिए ना अगर आपका बिल्कुल ही नहीं हो रहा है तो मैं ये कहूँगी कि मॉडर्न फिजिक्स तो एटलीस्ट आप कर ही लो। एंड उसी के साथ मैंने जो अपना लंच है वो बाहर से ऑर्डर कर लिया था, बिकॉज़ घर पे जैसे मैंने आपको बताया मैं अकेली थी तो मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं बनाऊँ, और बिल्कुल मन भी नहीं था बनाने का यार, बिकॉज़ स्टडी करके आप इतना थक जाते हो ना, और फिर खाना बनाओ। बट कभी कभी मन होता है खाना बनाने का कि अच्छा लगता है, बट आज बिल्कुल भी मन नहीं था, तो मैंने सोचा कि मैं बाहर से ही ऑर्डर कर लेती हूँ और कुछ अनहेल्दी मुझे नहीं खाना था, इसीलिए मैंने जो डोसा है ना वो ऑर्डर कर लिया था। ये आधे घंटे की ब्रेक के बाद ना ढाई बजे यानी कि टू थर्टी पे ना मैंने मॉक टेस्ट देना स्टार्ट किया था, जो फाइव थर्टी तक मैंने ऑफ किया था। तो ये मॉक टेस्ट है ना, ये मैं आप लोग मुझसे काफ़ी पूछते हो, ये मैंने ओसवाल की बुक यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी बुक यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, Uh, कोई पेड प्रमोशन नहीं है ये, मैं आपको बस एक सजेशन दिया है कि हाँ अच्छी बुक है वैसे। इसके बाद ये मॉक टेस्ट मैंने देना स्टार्ट किया एंड एज़ यूजुअल सबसे पहले मैं biology करती हूँ, देन केमिस्ट्री एंड देन मैं फिजिक्स करती हूँ। एंड मेरा ये सामान भी गिरा था <laughs> ये जो मैंने मोटिवेशनल जो फ़ोटोज़ लगाई हुई है सामने, काफ़ी मोटिवेट करती है ये चीज़ें मुझे एटलीस्ट। एंड मैं ना मॉक टेस्ट इस तरीके से देती हूँ, सबसे पहले मैं उसमें टिक कर लेती हूँ एंड देन मैं ओ एम आर फिल करती हूँ। बीच में मैंने ना स्टार्ट किया था कि मैं साथ के साथ फिल करती हूँ, उससे हाँ मिस्टेक कम होती है, बट यार टाइम जो है ना वो काफ़ी चला जाता है, बिकॉज दो बार आपको मतलब ऐसे चेक करना पड़ता है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, बाकी हर किसी की स्ट्रेटजी अलग अलग होती है।
बट मेरी तो सच्ची बताऊँ ना, इसमें भी बबल फिलिंग में काफ़ी मिस्टेक हो जाती है। I don't know, मेरे मैं हमेशा एक दो क्वेश्चन में तो मिस्टेक करती ही करती हूँ। इस मॉक टेस्ट में मेरे साथ यही हुआ था, मैंने एक दो क्वेश्चन में ना वही वही सेम रहता है, ऊपर वाले का नीचे वाले में बबल फिल कर दिया, मिस्टेक मुझसे होती है और एग्ज़ाम में भी होती है मुझसे, सच्ची बता रही हूँ। लास्ट टाइम ही मैंने एग्ज़ाम दिया था ना, मेरे तीन चार क्वेश्चन तो इसी वजह से गलत हो गए थे। तो इस बार मैं बहुत ट्राई कर रही हूँ कि ना करूँ, बट फिर भी ये मिस्टेक हो जाती है। आप लोग बताओ यार इसको कैसे मैं सही करूँ। मतलब प्रैक्टिस भी मैं मॉक की बहुत कर रही हूँ, बट ये जो चीज़ है ना मुझसे बिल्कुल भी नहीं बनती है। तो जैसे मैंने आपको बताया, मैं एक एक करके जो है ना बबल, जैसे मैंने फर्स्ट जैसे जो सेक्शन किया ना उसकी मैं बबल फिलिंग कर लेती हूँ, बिकॉज एट एंड में अगर आप बबल फिलिंग करोगे ना तो इतने सारे क्वेश्चन की कुछ रह जाए, मुझे तो ऐसा डर लगता है कि टाइम पूरा हो गया और मेरी बबल फिलिंग ही नहीं, तो इस वजह से मैं हर सेक्शन जो कंप्लीट करती हूँ ना उसका बाद मैं उसकी बबल फिलिंग करनी स्टार्ट कर देती हूँ। तो यही मेरी तो स्ट्रेटजी है, बाकी आप लोग अपनी भी बता सकते हो। एंड तीन घंटे का ये मॉक टेस्ट देने के बाद ना मैं शाम को यहाँ पे पार्क में घूमने आई। मेरे घर के जस्ट सामने ही गार्डन है, तो अच्छा लगता है कभी कभी घूमना। मैं रेगुलर नहीं जा पाती हूँ because of my study, but यहाँ कभी कभी जाती हूँ तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे ना एक डॉग फैमिली रहती है जो बहुत ही ज़्यादा प्यारी है, तो आप, आपको मैं वीडियो में आगे दिखाऊंगी कि वो सच में बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। जो वो छोटे छोटे पपीज़ है ना वो अपनी मदर के साथ खेल रहे थे एंड वो देख के इतना ज़्यादा काम एंड रिलैक्सिंग लगता है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। तो ये सब अपनी मम्मा के साथ खेल रहे थे। एंड जब आप Study करके ये सब ऐसे आप नेचर के क्लोज आते हो ना तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, एकदम सारी टेंशन जो है ना दिन भर की वो एकदम दूर हो जाती है। एंड ऑलमोस्ट मैं एक घंटा जो है ना पार्क में मैंने वॉक की एंड उसके बाद जो है ना शाम को सात बजे मैं आके ना फिज़िक्स करने बैठ गई थी। तो देखो मेरे टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ना फिज़िक्स मेरे दो घंटे के लिए दिया था, बट ना मेरा ये चैप्टर है ना फोर्टी फाइव मिनट्स में ही हो चुका था। तो मैंने सोचा कि ठीक है यार आज के लिए मुझे इतना ही पढ़ना है, बिकॉज मेरे से और Study नहीं हो रही थी। जैसे मैंने घर पे अकेली भी थी तो बिल्कुल कोई बोलने के लिए भी नहीं था और पूरा दिन मैं Study कर रही थी। तो मैंने सोचा कि ठीक है फोर्टी फाइव मिनट्स मेरे चैप्टर हो चुका है। एंड उसके बाद का जो स्केड्यूल था ना रात का, जैसे मुझे दस बजे से लेके साढ़े ग्यारह बजे तक जो रिवीजन करनी थी वो मैंने नहीं की। सच्ची बता रही हूँ यार, नहीं की तो नहीं की, अभी क्या कर सकते हैं, लेकिन अभी नेक्स्ट डे मैं फॉलो ज़रूर करूँगी। और हाँ, मैं सोच रही हूँ कि मैं आपको डेली जो है ना अभी last 30 डेज़ में vlog share करूँ, तो आप लोग मुझे बताओ, सजेस्ट करो कि क्या मैं डेली vlog अपलोड करना स्टार्ट करूँ, बिकॉज इससे मुझे बहुत ज़्यादा motivation मिलेगी एंड मैं आप लोगों से एकदम कनेक्टेड रह पाऊँगी। सो मुझे ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड इसी के साथ that is it for today's video. See you in next video. तब तक के लिए Study करते रहो। Good bye and take care.